जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। आज मैं अपने प्रिय दर्शकों को बताने जा रहा हूं पुष्य नक्षत्र के संदर्भ में, और करेंगे पुष्य नक्षत्र में ये कुछ विशेष कार्य तो होंगे माला माल, धन की होगी वर्षा, मन में मिलेगा बड़ा सुकून और जीवन में मिलती रहेगी सफलता की अद्भुत राह। पुष्य नक्षत्र यद्यपि हर 27 दिन में आता है, इसमें कोई संदेह नहीं है, लेकिन कभी-कभी पुष्य नक्षत्र शनिवार या रविवार में होता है या किसी पर्व विशेष पर होता है तो उसकी महत्वता बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इसी प्रकार से पुष्य नक्षत्र 4 तारीख शनिवार, जो कि दीपावली पर्व के आसपास जब नक्षत्र पड़ता है, दीपावली से पूर्व तो होता है, वो बहुत ज़्यादा लाभकारी। इसमें क्या विशेष कार्य करें हम? पहला कार्य जो मैं बताना चाहता हूँ आप सब लोगों के लिए, उससे पूर्व मैं चाहूँगा कि आप हमें सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, और जो कुछ आपको लगता है वो हमारे वीडियो के नीचे जो आपके कमेंट्स बॉक्स है उसमें ज़रूर कुछ लिखें। आगे मैं जो बताना चाहता हूँ, देखिए पुष्य नक्षत्र जो 4 तारीख शनिवार को प्रातःकाल सात बज के सत्तावन मिनट पर आरंभ होने जा रहा है, और ये नक्षत्र 5 तारीख रविवार को प्रातःकाल साढ़े दस बजे तक रहेगा। शनिवार में जो पुष्य नक्षत्र है उसमें आप करें, सोने की खरीदारी करें, वस्त्रों की खरीदारी करें, चांदी की खरीदारी करें, स्टील आदि के पात्रों की खरीदारी करें। ये होता है सर्वोत्तम चीज़ अपनी। शनिवार के दिन जब पुष्य नक्षत्र पड़ता है उस दिन अगर आप ओम महालक्ष्मी च विद्महे विष्णु पत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात इस मंत्र का जाप करें तो आपके घर में होगी माला माल की वर्षा। ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जाप करेंगे तो घर में होगी शांति की बरसात और शांति की सौगात आपको प्राप्त होगी। इसी संदर्भ में आप अगर उसमें कोई हवन करते हो अपने जिस कामना के उद्देश्य से, अगर अपने इष्टदेव के मंत्र से करेंगे तो इष्टदेव आपका सिद्ध होंगे और आप पर कृपा की वर्षा करेंगे। अनंत गुना फल देता है शनिवार के अंदर जब पुष्य नक्षत्र होता है और रविवार के दिन होता है तो और भी ज़्यादा उसकी महत्वता बढ़ जाती है। इस बार को 5 तारीख को साढ़े दस बजे तक अहोई अष्टमी, जो कि हमेशा लक्ष्मी का एक रूप माना जाता है। उस दिन लक्ष्मी की पूजा का ही एक रूप होता है। उस दिन करें विशेष लक्ष्मी प्राप्ति के यज्ञ, करें कुछ अपनी सेवा के अनुसार दान, तो पाएंगे जीवन में प्रभु का एक आ, बहुत अच्छा सुखपूर्वक वरदान। उस वरदान में हमें मिलेंगी सफलताएं और बहुत सी चीज़ें हमारे जीवन में प्राप्त होने लगेंगी। उसी दिन हम चाहें हमारे जीवन में कुछ खाद्य पदार्थ जैसे आटा है, चावल है, घी है, दूध है इत्यादि रोजमर्रा के अलावा अगर और भी स्टॉक करेंगे तो वो भी हमारे जीवन में रहती है बहुत ज़्यादा सफलतापूर्वक। आज के पुष्य नक्षत्र में इतना ही, फिर आपको अन्य विषयों में बताएंगे। जय श्री कृष्णा और जय श्री राधे।